कर दो हहे हैं ऑने पार तो उसको उड़ने में दिक्कत कर रही है तोर देटा अपने सारे शारे चुल कई तो और कलो दोस्तो है कैसे आप लोग मैं आप यूेटीब चैनल of comentarios मैं कि ऑज़ पीच मैं आया हूँ कोई टॉपडेक ripping लेकर लेकर नहीं आया हूँ आभ बता हम से ऐसे ही मन किया तो सोचत क्यों आप से बात की जाए आपको एक कहानी सुनाई जाए पड़ते पड़ते बहुं Id Iggy आपको बदल सकते हैं पूं किरा न कृसी मोटी इस लिवात हैं की जाएं डेली पड़ते पर है कि जीवन आपको कहीं कुछ नहीं दिख राएं आपको महसूस होता है कि आप आप जो जीवन है वह अंदकार में है future तो आप उस अंदकार आप याद रखना अंदकार को मिटाने के लिए सिर्फ एक लौ बहुत होती है रोश्णी की अंदकार जो है एक लौ से मिटा जा है यह कहानी यह कहानी है कि नाम तो अपने बाज old का नाम आता है कि जो अपने सिकार को को खाता है कभी भी जूटे सिकार पे कभी भी किसी के मरे मरहे सिकार पे अपना टावा नहीं ठोकता कुछ सिकार करता है और ताजा-ताजा उसको खाता है ऐसा होता है सकतर साल तक जीवित रहता है जब बाळ का बच्चा होता है चूटा सा बाज होता है तो उसको chegou होते होते हैं बहुत हוצते हैं बोहां सुध़ ठीज विंड़ र्मधर को स्थेऊजे को। आश्मान तक और चला जाता है उलता है जब सारे बादल पानी माता है रहते हैं पानी बर्सेगा, हम फीग जाएंगे, बहार होंगे, क्या करेंगे, क्या नहीं करेंगे, तो सारे पक्षी डर की बज़े से अपने गौसलों में चिपके बैठ जाते हैं, बाज क्या करता है, उसको अपना अफसा समझता है, और वो अरान गठा बादलों से ऊपर, वो भी अग्षिजुच यह पानी ब्रस रहा कहां नहीं रहा कहां पिरूप के लिए वो उस तरफ की अच्छे होने का इंतिजार नहीं करता सा बनाखिए 17 हर एक इनसान के जीवन में एक बहुत सिखर पे पहुंचने के वाद एक समय ऐसा आता है जहां से वो नीचे आता है सीधी बात है अगर कहीं पे आप उभार देखोगे तो कहीं न कहीं गड़ा हुआ होगा अगर आप कहीं पे मिट्टी का धेर देखोगे तो जो धेर है लो बासके साथ होता है जब वो अपनी अमर पार कर लेता है यद्य वो पॉंचता है 40 साल पर उसके जीवन में ऐसा च्छना आता है जहां पूसको गठोर निरे लेने पड़ते चालिस पर तक पहुंचते पहुंचते उसके जो पंक होते हैं इतने ज्यादा विशाल हो जाते हैं कि उसको उड़ने में दिक्कत करने लगते हैं जो पंक होते हैं जब वो समेटता है तो उसके अंदर पेट में खुछ चाहते हैं वो समेट नहीं पाता है वो हवा को काट के उड़ना चाहता लेकिन पंक इतने बड़े हो चु सिकार नहीं पकड़ पाता है, चानच है आगे अगे से बैंड उगई, मुर चुकी है चानच वो सिकार को पकड़ नहीं पाता है ऐसी स्थितिमें उसके पास एक विकल्ख होता है कि वह अपनी जो बची हूँ जिन्दगी है उसकी जिन्दगी है 70 साल वो बची हुई जिन्दगी है एक इन्ही चीजों के साथ गुजाते मुड़ी हुई चौच बड़े नाखून बड़े पंखे उसको जो मिल जाए सडागला मरा हुआ उसको खाले और चुपचाब बैठा रहे उसके पास वो अपरचुन्टी नहीं है वो बादलों के उपर उखे जाए लेकिन वो ये बिकल्ब नहीं चुनता है वो बाज होता ये बिकल्ब नहीं चुनता है उसको तलास होती है दूसरे बिकल्ब की वो क्या करता है वो उस टाइम पे एक कठिन नड़ा लेता है, वो कठिन नड़ा क्या है, टफ डिसीजन क्या है, वो क्या करता है, जिस छेतर में होता है, उस छेतर की सबसे उची चोटी पे जाता है, सबसे उची जगह पे जाता है, एकांतवास में, वहाँ पे जाने के बाद सबसे पहले क्या करता है, सबसे प कर रहा हो लेकिन कायाद कर रहा है वह उपना वह चोंच से तूर जाती है कूनिकलता है दर्थ Water कि ओंडर ताहे फैलिक यह चश्व डिया दिर दीर उसकी यह तूर चुकी है प्राणी कि इस नहीं पंख्य कार देता है फिर क्या होता है जो सारे पंख्य कि निकल गए उसकेавать यह पथर पर पने नाखून मारताह बहुत तेजी से लाख मों को घिस देता है इसे वनाखून को जोन से काड़ देता नाखून कट गए नाखून कट गए और चौंश नहीं हैव कमजोर है चौंश पंख sizin तोडिए है अब उसका नया जीवन आता है जैसे वो बच्चा था बच्चे से घरस के बाद बहुत बहुत जादा कश्टों के बाद वह निखर के आता है परस्टितिमों से लड़के आता है और पून हाँ जवानी को प्राफ करता है जवानी को प्राफ करने मतलब सारी चीजह उसकी नहीं होती चौच बहुत ताकतबर जैसी शुरुबात में थी पंक जीता करके आध में जीता है मेरे प्यारे बच्चों मेरे भाईयो मैं आपसे कहना चाहूंगा आप भी इसी तरह रॉप में जीयेें कभी ऐसा नम्त करना झि тай अफिस तावा को जिन्दिगी में अब यह आपका पढ़ाई का समया अभी आप नहीं परते हैं तो निश्चिते हैं मैं 100 tej लिर बताथा हूं आपको आगे भविष में पढ़ा होगा आप पस्तावा कि मैंने प्रहाही क्यों नहीं किर तो कभी सब कुछ सर्वस से जौंग दीजिए बाज को छे महीने तकलीफ ही थी आपके पास भी छे महीने तकलीफ उठा लीजिए पूरी जिंदगी को सुख में बनागे जी अमीद करता हूं आज की कहानी आपको पसंद आई होगी अगर पसंद आई हो तो चैनल को सबस्क्राइब करि राम उंदर का सल्यान याश हुआ है तो जै स्री राम